हेलो गाइस, नमस्ते। तो स्वागत है आपका मेरे चैनल पर एक और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तो दोस्तों आज का टॉपिक है पर्सनल लोन के बारे में। पर्सनल लोन हमें कभी भी लाइफ में नहीं लेना चाहिए और अगर लेना ही है तो किस तरीके से लेना चाहिए दोस्तों आज मैं आपको सब बताऊंगा पूरी डिटेल में, तो वीडियो के साथ दोस्तों बने रहें। तो वीडियो को दोस्तों करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले हम जानते हैं दोस्तों पर्सनल लोन है क्या। तो दोस्तों जब भी हमें पैसों की ज़रूरत पड़ती है तो सबसे पहले हमारे दिमाग में यही आता है कि हम लोन ले लेते हैं और पर्सनल लोन ले लेते हैं। तो दोस्तों आपको मैं बता दूं कि पर्सनल लोन सबसे महंगे लोनों में आता है और इसका जो इंटरेस्ट रेट होता है वो बहुत ज़्यादा होता है। मान के चलो अगर आपने पचास हज़ार रुपये का लोन लिया है और उसकी रेगुलर किस्तें आप भर भी रहे हो तो भी आप सत्तर से पचहत्तर हज़ार रुपये पचास हज़ार का इतना भरना पड़ेगा रेगुलर किस्तें देने के बावजूद भी। और अगर आपने बाई चांस किस्तें ड्यू कर दी इसकी तो वो पचास हज़ार का कब सत्तर बनेगा, कब अस्सी बनेगा, कब लाख बनेगा, आपको इस चीज़ का कभी पता भी नहीं चलेगा, पागल हो जाओगे आप भरते भरते। तो दोस्तों पर्सनल लोन तीन कंडीशन में कभी भी नहीं लेना चाहिए। पहली कंडीशन है दोस्तों कि अगर आप पर्सनल लोन किसी का उधार चुकाने के लिए ले रहे हो तो आप सबसे बड़ी गलती कर रहे हो दोस्तों, क्योंकि एक तरफ से तो आपका छुटकारा मिल जाएगा, लेकिन पर्सनल लोन के चक्कर में जब इसकी किस्तें स्टार्ट होगी तो आप सारी उम्र पछताओगे, बाद में इसका कोई भी इलाज नहीं है। तो इस चीज़ का आपको खास तौर करके ध्यान रखना दोस्तों। दूसरा दोस्तों, अगर आप अपने शौक़ पूरे करने के लिए लोन ले रहे हो तो ये आपकी लाइफ की सबसे बड़ी गलती है। आपने मोबाइल लेना है, आपने कपड़े लेने हैं, चाहे आपने बाइक लेनी है, चाहे कुछ भी करना है अपनी ज़रूरत ज़रूरत को लेकर, तो दोस्तों इस चीज़ का आपको खास तौर करके ध्यान रखना। अगर आप ज़रूरत के लिए लोन लेते हो, आपके शौक़ पूरे करने के लिए लोन लेते हो दोस्तों, तो जब उसकी किस्तें स्टार्ट होगी तब आपका दिमाग हिलेगा और आपको समझ नहीं आएगा कि क्या करूँ। तो दोस्तों जो यूट्यूब पर अभी ज्ञान दे रहे हैं, हज़ारों वीडियोस पड़ी हैं यूट्यूब पर कि लोन मत भरो, ये नहीं होगा, वो नहीं होगा, कुछ नहीं उखाड़ सकते, तो बाद में आपको उनकी वीडियोस देखनी पड़ेगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। तीसरा दोस्तों, अगर आप ट्रेडिंग करते हो शेयर मार्केट की या किसी भी ऐप पर ट्रेडिंग करते हो, अगर उसमें आप पैसा लगाने के लिए पर्सनल लोन ले रहे हो तो ये भी आपकी बहुत दोस्तों बहुत बड़ी गलती है। जो ट्रेडिंग कंपनियां या शेयर मार्केट है दोस्तों, इसमें पैसा फंसने के बहुत ज़्यादा चांस होते हैं। पैसा अगर आपका बाई चांस आपका पैसा डूब गया पर्सनल लोन का और उधर से किस्तें भी स्टार्ट हो गई तो बुरा हाल हो जाएगा आपका दोस्तों। तो दोस्तों अब हम बात करते हैं कि अगर आपने बाई चांस पर्सनल लोन लेना भी है, आपको ज़रूरत पड़ गई, तो आपको दोस्तों कैसे लेना है। दोस्तों अगर आपके पास टाइम है और आपकी LIC की जीवन बीमा पॉलिसी चल रही है तो उससे आप दोस्तों पर्सनल लोन ले सकते हो। और सबसे बेस्ट तरीका है पर्सनल लोन लेने का, एक तो उनका इंटरेस्ट रेट बहुत कम है, दूसरा दोस्तों आपको किस्तें भरने की भी कोई दिक्कत नहीं है, कोई टेंशन नहीं होगी आप अगर आप LIC बीमा योजना के तहत LIC के अंदर पर्सनल लोन लेते हो तो। दोस्तों अगर आप LIC में जीवन बीमा पॉलिसी में तीन साल का सालाना प्रीमियम भर रहे हो, लगातार भर रहे हो, उसका दोस्तों चौवालीस परसेंट तक आपको लोन मिल सकता है। तो दोस्तों अगर आप सालाना पचास हज़ार रुपये का LIC में प्रीमियम भर रहे हो और तीन साल में लगभग मान के चलो डेढ़ डेढ़ लाख हो गया वो, तीन साल में डेढ़ लाख अमाउंट होगी, पचास पचास पचास, और उसका दोस्तों चवालीस परसेंट आप उसका लोन ले सकते हो। चवालीस परसेंट उसका दोस्तों छियासठ हज़ार रुपये बनता है। और इसकी किस्तें देने की भी दोस्तों कोई टेंशन नहीं है। जब भी आपके पास पैसा हो, सबसे इसका बेस्ट पार्ट यही है कि जब भी आपके पास पैसा हो तभी आप जमा करवा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। दस परसेंट इसका दोस्तों ब्याज होता है सालाना, और दोस्तों इसका ब्याज छः महीने के अंदर अंदर जनरेट होता है, साल में दो बार होता है इसका। दोस्तों जैसे जैसे आपका प्रीमियम बढ़ता रहेगा, जैसे तीन साल का, चार साल का, पाँच साल का, दस साल का हो गया, वैसे वैसे आप उस अमाउंट के चौवालीस परसेंट तक उसका लोन ले सकते हो दोस्तों। और जैसे जैसे बढ़ता जाएगा वैसे वैसे आपका लोन की अमाउंट भी बढ़ती जाएगी, जितना चाहते हो आप उतना लोन ले सकते हो, तो सबसे बेस्ट है। तो कैसी लगी दोस्तों इन्फॉर्मेशन? अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। और मैं अपने चैनल पर बैंकिंग और loans के रिगार्डिंग वीडियोज़ लेके आता रहता हूँ दोस्तों। तो मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।